नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है दैनिक समाचार विश्लेषण। सत्र को प्रारंभ करने से पूर्व एक महत्वपूर्ण उद्घोषणा। BYJU'S एग्जाम प्रेप IAS के द्वारा संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा 2022 यानी प्रिलिम्स 2022 जो जून में होने जा रही है को ध्यान में रखते हुए एक क्रैश कोर्स 27 अप्रैल से ही प्रारंभ किया गया है। यह क्रैश कोर्स कल भी जारी रहेगा, जिसके अंतर्गत भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित कक्षाएं आप कल यानी 1 मई 2022 को भी सुबह 10 बजे से 12 बजे तक लाइव देख सकते हैं। इसके माध्यम से आप प्रीलिम्स 2022 के लिए पिछले एक साल के भारतीय अर्थव्यवस्था के करंट अफेयर्स के साथ-साथ 2020-21 के महत्वपूर्ण विषयों को भी रिवाइज कर पाने में सक्षम होंगे। यदि आप इसका लाभ उठाना चाहते हैं तो आज ही हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें तथा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिए गए लिंक पर क्लिक करके कल की कक्षा का रिमाइंडर भी सेट करें। इसके अलावा आपको ये ध्यान रखना है कि कल और परसों यानी 1 और 2 मई अवकाश के दिन है, अतः 1 और 2 मई को दैनिक समाचार विश्लेषण प्रकाशित नहीं होगा और आप अपने अध्ययन को उसी के अनुरूप व्यवस्थित करें। सत्र के विषय आपके समक्ष हैं। आज के सत्र में हम चर्चा करेंगे हिंदी राष्ट्रभाषा का प्रश्न, ईंधन की बढ़ती कीमतें और संघवाद तथा मां प्रकृति कानूनी इकाई के साथ एक जीवित व्यक्तित्व पर। सत्र के अंत में हम मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न की चर्चा करेंगे और उससे संबंधित उत्तर संरचना भी हम आपको देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला आलेख आपके समक्ष है, इसे पेज नंबर 8 से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर 2 में पॉलिटी से है। मुख्य रूप से हम इसमें बात करने जा रहे हैं हिंदी राष्ट्रभाषा के प्रश्न पर। हाल ही में नई दिल्ली में संसदीय राजभाषा समिति की बैठक में केंद्रीय गृह मंत्री ने यह कहा कि हिंदी को अंग्रेजी के विकल्प के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए, न कि स्थानीय भाषाओं को। केंद्रीय गृह मंत्री ने समिति को सुझाव दिया कि अब समय आ गया है कि हिंदी शब्दकोश का पुनः निरीक्षण किया जाए। उन्होंने यह भी कहा कि केंद्रीय कैबिनेट का 70% एजेंडा भी अब हिंदी में तैयार हो रहा है, अतः 9वीं तक के छात्रों के लिए हिंदी का प्रारंभिक ज्ञान और हिंदी शिक्षण परीक्षाओं पर अधिक ध्यान दिए जाने की आवश्यकता है। हालांकि इससे विवाद पैदा हो गया है क्योंकि विभिन्न पक्ष इसे हिंदी के जबरन आरोपण के रूप में देख रहे हैं। हिंदी को राष्ट्रीय भाषा के रूप में देखने वालों का यह तर्क है कि संविधान सभा की बैठक में भी कई प्रभावशाली नेताओं जैसे कि सरदार पटेल, बी आर अंबेडकर आदि के द्वारा इसका समर्थन किया गया था और महात्मा गांधी के द्वारा भी अनेक मौकों पर इसका समर्थन किया गया था। हालांकि इसके आलोचकों का यह भी तर्क है कि वास्तव में गांधी हिंदी के बजाय हिंदुस्तानी भाषा को अधिक वरीयता देते थे, जो हिंदी और उर्दू के मिश्रण के रूप में बोली जाती है, जबकि वर्तमान में जिस हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाए जाने की बात की जा रही है वह संस्कृत निष्ठ भाषा है। चूंकि संविधान सभा में इसको लेकर सर्वसहमति का अभाव था, अतः इसे मुंशी आयंगर फॉर्मूले के आधार पर अपनाया गया, जिसके तहत भारत की संविधान सभा ने 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को अनुच्छेद 343 एक के तहत देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी को अंग्रेजी के साथ-साथ देश की आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया। इस प्रकार आप ये ध्यान रखेंगे कि वैधानिक स्थिति ये है कि संविधान किसी भी भाषा को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा नहीं देता है। आठवीं अनुसूची में 22 आधिकारिक भाषाएं सूचीबद्ध हैं, जिसमें असमिया, बंगाली, बोडो, डोंगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी के साथ अनेक भाषाओं को सम्मिलित किया गया है। इसके अंतर्गत राजभाषा अधिनियम उन्नीस भी महत्वपूर्ण है, जो केंद्र सरकार के आधिकारिक उद्देश्यों के लिए अंग्रेजी और हिंदी को निर्दिष्ट करता है, जिसमें संसद में कार्य संचालन, केंद्र और राज्य अधिनियमों के लिए निर्दिष्ट भाषा और उच्च न्यायालयों आदि में इसे अपनाया गया है। इसके अतिरिक्त यह अधिनियम ये कहता है कि अंग्रेजी भाषा का प्रयोग संघ और उस राज्य के बीच संचार के प्रयोजन के लिए किया जाएगा जिसने हिंदी को अपनी आधिकारिक भाषा के रूप में नहीं अपनाया है। हालांकि इसके बावजूद राष्ट्रीय भाषा का प्रश्न लगातार उठता रहता है, जैसे कि हाल ही में बॉलीवुड एक्टर अजय देवगन और कन्नड़ा एक्टर किच्चा सुदीप के मध्य ट्विटर वाद विवाद में देखा गया था। इस पूरी पृष्ठभूमि में ही हमें इसके पक्ष और विपक्ष को समझे जाने की आवश्यकता है। हमें ये ध्यान देना होगा कि भारत में भाषाई बहुलतावाद की एक सामंजस्यपूर्ण स्थिति बनी रही है और यह अव्यवस्थित कर्कशपूर्ण ध्वनि के रूप में नहीं दिखाई देती है। ब्रिटिश काल में भी जब सर जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के तहत 1903 से 1923 के बीच भाषाओं संबंधी सर्वेक्षण को कराया गया था, तो इसके अंतर्गत भारत में 179 भाषाओं और 544 बोलियों की पहचान की गई थी। 1961 की जनगणना रिपोर्ट में कुल मिलाकर सोलह मातृभाषाओं का उल्लेख किया गया, जिसमें एक मातृभाषाओं में दस हजार से अधिक वक्ता थे और इनमें भी 400 मातृभाषाओं को ग्रियर्सन के सर्वे में उल्लिखित किया ही नहीं गया था। इसके अतिरिक्त 527 को मातृभाषा के रूप में अवर्गीकृत श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया, जिनके संभवतः कम वक्ता थे। 1971 की जनगणना में पेश किए गए भाषाई डेटा में दो श्रेणियों में भाषा को वितरित किया गया। इनमें शामिल थी संविधान की आठवीं अनुसूची की आधिकारिक रूप से सूचीबद्ध भाषाएं और ऐसी अन्य भाषाएं जिनमें प्रत्येक में कम से कम दस हजार वक्ता थे। दस हजार से कम वक्ताओं द्वारा बोली जाने वाली अन्य सभी भाषाओं को एक ही प्रविष्टि अन्य भाषाओं में एक साथ रख दिया गया था। बाद की गणनाओं में भी यह प्रथा जारी रही और विशेषज्ञों का मानना है कि इस प्रथा ने कई भाषाओं को अदृश्य बना दिया है, जो चिंता का विषय है। विशेषज्ञों ने इस मिथक को भी उजागर किया है कि किस प्रकार से अनेक बार भ्रामक तथ्यों के आधार पर हिंदी को सबसे ज्यादा लोगों द्वारा बोली जाने वाली मातृभाषा के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। 2011 की जनगणना के अनुसार हिंदी लगभग देश की 44% जनसंख्या के द्वारा बोली जाती है, जो 1961 के 30% की तुलना में काफी अधिक है। हालांकि इसमें यह तथ्य भी महत्वपूर्ण है कि हिंदी के अंतर्गत अनेक उत्तर भारतीय क्षेत्रीय भाषाओं को भी समाहित कर दिया गया है, जिनमें भोजपुरी, राजस्थानी, मगधी आदि भी शामिल हैं, जो पूर्ण रूप से हिंदी का रूप नहीं कही जा सकती हैं। इसके अलावा विशेषज्ञों के अनुसार जब ये प्रस्तुत किया जाता है कि हिंदी देश में बावन करोड़ लोगों की मातृभाषा है, तो वास्तव में यह अपने साथ पाँच करोड़ भोजपुरी वक्ताओं और लगभग नौ करोड़ ऐसे वक्ताओं को भी शामिल कर लेती है जो राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में इकसठ अन्य प्रकार की भाषाओं को भी बोला करते हैं। अगर इन सभी भाषाओं को अलग कर दिया जाए तो विशेषज्ञों का यह मानना है कि संभवतः हिंदी केवल देश की 30% जनसंख्या के द्वारा ही मूल मातृभाषा के रूप में बोली जाती है। इस रूप में यह इंगित किया गया है कि किस प्रकार से हिंदी देश के 70% लोगों की प्रथम प्राथमिक मातृभाषा नहीं है। वास्तव में यह कई प्रमुख भारतीय भाषाओं के मध्य बोली जाने वाली एक प्रमुख भाषा के रूप में देखी जा सकती है। जब एक बहुभाषी राज्य में एक भाषा को दूसरे की उपेक्षा में थोपा जाता है तो इसके विनाशकारी प्रभाव भी देखे जा सकते हैं। पाकिस्तान और श्रीलंका इसके ज्वलंत उदाहरण हैं कि कैसे भाषा पर जिद ने राष्ट्रों को बर्बाद किया। भारत के विभाजन और पाकिस्तान के गठन के पश्चात पाकिस्तान बहुजातीय बहुभाषाई राज्य बना, लेकिन 1948 में पाकिस्तानी सरकार ने पाकिस्तान के इस्लामीकरण को आगे बढ़ाने के लिए उर्दू को एकमात्र राष्ट्रीय भाषा के रूप में स्थापित करने का प्रयास किया, जिसके तहत एक भाषा एक राज्य के सिद्धांत को आगे बढ़ाया गया और इस भाषा के रूप में उर्दू का चुनाव किया गया था। किंतु पश्चिमी पाकिस्तान के इस अहंकार ने पूर्वी पाकिस्तान में एक हिंसक प्रकार के बंगाली भाषी आंदोलन को प्रज्वलित कर दिया था। पूर्वी बंगाल ने बंगाली भाषा को पाकिस्तान के तत्कालीन डोमिनियन की आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता देने की वकालत की ताकि सरकारी कामकाज आदि में इसके प्रयोग की अनुमति दी जा सके। किंतु जब पूर्वी बंगाल की इस बात को पूर्ण रूप से नहीं माना गया तो भाषा संबंधी आंदोलन आगे बढ़ता रहा। इस भाषा आंदोलन में आगे चलकर बंगाली राष्ट्रवाद और पाकिस्तान से पूर्वी पाकिस्तान के अंतिम अलगाव को ही उत्प्रेरणा मिली, जो आज हमारे समक्ष बांग्लादेश के रूप में दिखाई देता है। इस संदर्भ में आपको श्रीलंका को भी ध्यान रखना होगा। श्रीलंका की स्वतंत्रता के पश्चात 1956 में सिंहली केवल अधिनियम, राजभाषा अधिनियम पारित किया गया। इस अधिनियम ने तमिल को छोड़कर अंग्रेजी को सिंहली भाषा के साथ राष्ट्र की एकमात्र आधिकारिक भाषा के रूप में बदल दिया था। इसने आगे चलकर सिंहली और तमिलों के बीच तीव्र शत्रुता और अविश्वास को जन्म दिया। यद्यपि श्रीलंका में 70 फीसदी लोगों की भाषा सिंहली थी, तथापि तमिल भारतीय श्रीलंकाई तमिलों और अधिकांश मुसलमानों के द्वारा बोली जाने वाली भाषा को छोड़ा जाना श्रीलंका के लिए एक बहुत बड़ी गलती साबित हुआ। यह अधिनियम भेदभावपूर्ण था, जिसने तमिल समुदाय को मुख्य धारा से अलग कर दिया। एक प्रकार से सिंहली बहुमतवाद के इस उत्साह ने आगे चलकर तमिलों के लिए एक अलग तमिल राष्ट्र की मांग को भी वैधानिकता प्रदान की। इस संघर्ष ने दशकों तक चले गृह युद्ध को जन्म दे दिया और श्रीलंका को बर्बाद ही कर दिया था। हमें पाकिस्तान और श्रीलंका के विपरीत के उदाहरणों को भी ध्यान में रखे जाने की आवश्यकता है। जिन राष्ट्रों ने भाषाई विविधता को समायोजित किया है वह समृद्ध भी हुए हैं, जिसमें सिंगापुर और दक्षिण अफ्रीका सबसे महत्वपूर्ण है। उल्लेखनीय है कि सिंगापुर में बहुजातीय आबादी निवासित है, जिसमें चीनी, मलय और भारतीय महत्वपूर्ण हैं। अपने आरंभिक वर्षों में चीनी भाषा को सिंगापुर की आधिकारिक भाषा घोषित करने का सिंगापुर पर अत्यधिक दबाव था, लेकिन आधुनिक सिंगापुर के संस्थापक ली कुआन यू ने इस मांग को बेहद अच्छी तरीके से संभाला और सभी भाषाओं के स्थान पर अंग्रेजी को चुना। अंग्रेजी को ही चुनने का आज यह परिणाम है कि सिंगापुर दुनिया में एक वैश्विक व्यापार केंद्र है, जो न केवल भारतीय अपितु मलई और चीनी सभी की आकांक्षाओं को पूरा करता है। इसी प्रकार से दक्षिण अफ्रीका में भी बहुभाषावाद को बेहतर ढंग से समायोजित करने का प्रयास किया गया है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण दक्षिण अफ्रीका का राष्ट्रगान है, जो पांच भाषा की गीतात्मक रचना है। इन भाषाओं में झोसा, जूलू, सोसेतो, अफ्रीकी और अंग्रेजी भाषा को शामिल किया गया है। आज दक्षिण अफ्रीका अफ्रीकी महाद्वीप में जिस प्रकार से उभरते हुए देशों में गिना जाता है, उसको बनाने में दक्षिण अफ्रीका की उदार भाषा की नीति ने बहुत ज्यादा मदद की है। भारत को वस्तुतः सिंगापुर और दक्षिण अफ्रीका की बहुभाषाई समायोजन नीति का ही अनुकरण करने की आवश्यकता है। विशेषज्ञों का मानना है कि हिंदी को लागू करना, जो 35 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में से केवल 12 के निवासियों की पहली भाषा है, भारत में एक विनाशकारी परिणाम को ला सकती है। अतः भारत के लिए यह आवश्यक है कि भारत सभी प्रकार की भाषा विविधता को ध्यान में रखकर ही बहुभाषावाद की तरफ आगे बढ़े। यह ही भारत के विकास के लिए एक महत्वपूर्ण उपाय हो सकता है। अब हम बात कर लेते हैं अगले आलेख की, जो पेज नंबर आठ पे दिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी और जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। इसमें हम बात करेंगे ईंधन की बढ़ती कीमतें और संघवाद पर। हाल के समय में पेट्रोल और डीजल की बढ़ी हुई कीमतें लगातार चर्चा का विषय बनी हुई हैं। आधिकारिक स्तर पर भी यह चर्चा का विषय तब बनी जब कोविड 19 को लेकर मुख्यमंत्रियों के साथ हुई एक बैठक में प्रधानमंत्री के द्वारा विपक्षी राज्यों पर यह आरोप लगाया गया कि उनके द्वारा पेट्रोलियम उत्पादों पर शुल्क में कटौती न करके लोगों पर अन्याय किया जा रहा है। प्रधानमंत्री के द्वारा यह भी कहा गया कि किस प्रकार से केंद्र सरकार ने नवंबर 2021 में पेट्रोलियम पर करों की कटौती की थी, जो पाँच से दस रुपए की रेंज में थी। यह कटौती उस समय की गई थी जब डीजल आदि की कीमतें सौ रुपए प्रति लीटर से अधिक हो गई थी। हालांकि अब फिर से ईंधन की कीमतें सौ रुपए प्रति लीटर से ऊपर देखी जा रही हैं। इस संबंध में केंद्र सरकार का मानना है कि यदि राज्यों के द्वारा पेट्रोलियम उत्पादों पर लगाए जाने वाले वैट आदि कर को कम किया जाए तो इससे पेट्रोलियम उत्पादों की कीमतों में कमी देखी जा सकती है। हालांकि गौर करने वाली बात यह भी है कि केवल विपक्षी दलों के राज्य ही इसमें चुनौती का सामना नहीं कर रहे हैं, अपितु केंद्र के सत्ताधारी दल वाले राज्यों में भी स्थिति अच्छी नहीं है। एनडीए शासित राज्य भी अब अत्यधिक उच्च मुद्रास्फीति का सामना कर रहे हैं, जैसे कि अप्रैल में खुदरा मुद्रास्फीति असम और उत्तर प्रदेश में आठ दशमलव एक नौ प्रतिशत थी। बिहार, जम्मू कश्मीर और हरियाणा में यह सात दशमलव चार से सात दशमलव छह प्रतिशत तक पहुंच गई है, जो राष्ट्रीय खुदरा मुद्रास्फीति दर छह दशमलव नौ पाँच प्रतिशत से काफी अधिक है। अनेक विपक्षी दलों के द्वारा यह भी आरोप लगाया गया है कि केंद्र सरकार के द्वारा राज्यों को करों में कटौती किए जाने की बात कहा जाना सहकारी संघवाद की भावना के विपरीत है, क्योंकि एक तो सहकारी संघवाद की भावना के तहत एक निश्चित लक्ष्य की प्राप्ति के लिए केंद्र और राज्य सरकारें दोनों मिलकर कार्य करती हैं और इसके अलावा राज्य पहले से ही सीमित संसाधनों की कमी और वस्तु और सेवा कर की अनिश्चितता से परेशान है। राज्यों का यह भी दावा है कि इसके बावजूद राज्यों के द्वारा कई वर्षों से करों की दर में वृद्धि नहीं की गई है और कुछ ने तो ईंधन उत्पादों आदि पर वैट को भी कम किया है। इसके अलावा यह भी कहा जा रहा है कि किस प्रकार से 2020 में जब पेट्रोलियम उत्पादों की कीमतें काफ़ी कम हो गई थीं, उस काल में भी केंद्र सरकार के द्वारा कर दरों में वृद्धि की गई। यह वृद्धि मुख्य रूप से उपकर लगाकर की गई थी, जिसे राज्यों के साथ साझा करने की आवश्यकता नहीं होती है। इस प्रकार से पेट्रोलियम करों में वृद्धि का लाभ उस समय भी राज्यों को प्राप्त नहीं हुआ था, जबकि राज्य कोरोना महामारी से त्रस्त देखे जा सकते थे। यद्यपि वर्तमान में इस पूरे मामले को लेकर एक प्रकार का राजनीतिक वाद विवाद प्रारंभ हो गया है, आम आदमी के लिए यह दिखाई दे रहा है कि संभवतः इसके संदर्भ में किसी भी प्रकार की राहत प्राप्त ना हो। यह निम्न और मध्यम आय वर्ग के लिए एक क्रूर आघात के समान भी हो सकता है, जो पहले से ही नौकरी, स्वास्थ्य और आय के मोर्चे पर लगातार असफलताओं से घिरा हुआ है। खुदरा मुद्रास्फीति में वृद्धि के चलते अनेक घरों का घरेलू बजट भी बुरी तरीके से बिगड़ गया है। यहाँ तक कि उद्योगों ने भी खपत और मांग में कमजोर सुधार को देखते हुए ईंधन करों में कटौती की बात की है। हमें इस बात को ध्यान में रखना होगा कि पिछले साल की तुलना में इस साल कर संग्रहण के आंकड़े बेहतर आए हैं। आगे आने वाले समय में भी अच्छी राजस्व प्राप्तियों की उम्मीद की जा सकती है। इस पृष्ठभूमि में मुख्य रूप से केंद्र सरकार को ही अपने ईंधन करों में कटौती करने के लिए अग्रगामी उपाय करने होंगे। इस संदर्भ में केवल राज्यों को ही जिम्मेदार ठहराया जाना एक सही दृष्टिकोण नहीं हो सकता है, क्योंकि राज्य पहले से ही सीमित राजस्व स्रोतों को लेकर चिंतित हैं। इसके अलावा राज्यों से यह भी उम्मीद की जा रही है कि वह अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने के लिए अपने पूंजीगत व्यय में भी वृद्धि करेंगे। वर्तमान में जिस प्रकार से खाद्य तेलों और पेट्रोलियम उत्पादों को लेकर वैश्विक उथल-पुथल की स्थिति देखी जा रही है, उसको ध्यान में रखते हुए केंद्र और राज्य दोनों को ही बेहतर समन्वय की आवश्यकता है। केंद्र सरकार को भी इसके संदर्भ में यह समझना होगा कि ईंधन करों पर अत्यधिक निर्भरता तथा इससे राज्यों को अलग रखना सही नीति नहीं है, क्योंकि आगे चलकर मुद्रास्फीति की दर में और वृद्धि हो सकती है, इसलिए हमें वर्तमान में ही इसके संदर्भ में कार्यवाही किए जाने की आवश्यकता है। अगला आलेख आपके समक्ष है। यह आलेख पेज नंबर सात पर दिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी और जीएस पेपर थ्री में पर्यावरण से है। इसमें हम बात करेंगे माँ प्रकृति कानूनी इकाई के साथ एक जीवित व्यक्तित्व पर। हाल ही में अनेक प्राकृतिक इकाइयों जैसे कि गंगा नदी, प्रकृति माता आदि को कानूनी निकाय घोषित किए जाने के साथ एक जीवित निकाय के रूप में घोषित किए जाने की प्रवृत्ति देखी गई है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इसके उदाहरण देखे गए हैं, जिसे पर्यावरणीय व्यक्तिकरण या एनवायरमेंटल पर्सनहुड कहा जाता है। एनवायरमेंटल पर्सनहुड में किसी प्राकृतिक निकाय को विधिक या कानूनी व्यक्तित्व के रूप में घोषित किया जाता है। एक विधिक या कानूनी व्यक्तित्व एक प्राकृतिक सत्ता होने के अलावा एक ऐसी इकाई होती है जिसे कानूनन रूप में अधिकारों और कर्तव्यों को धारण करने में सक्षम माना जाता है। आमतौर पर ऐसे अधिकार और कर्तव्य केवल मनुष्य को ही प्रदान किए जाते हैं, किंतु कानूनी व्यक्तित्व में प्राकृतिक इकाइयों को भी ये अधिकार दिए जाते हैं। प्रदान किए गए अधिकारों में कुछ कानूनी अधिकारों से लेकर मौलिक अधिकार आदि भी हो सकते हैं, जो ऐसे प्राकृतिक निकायों की रक्षा किए जाने के संदर्भ में महत्वपूर्ण माने जाते हैं। इसके संदर्भ में हाल ही में एक महत्वपूर्ण फैसला मद्रास हाई कोर्ट की मदुरई बेंच के द्वारा दिया गया है। इसके अंतर्गत मदर नेचर यानी मातृ प्रकृति को जीवित प्राणी मानते हुए उन्हें न्यायिक दर्जा प्रदान किया गया तथा उनकी कानूनी स्थिति को माना गया है। अदालत के द्वारा मदर नेचर को जीवित प्राणी घोषित किया गया है ताकि वह भी एक जीवित व्यक्ति से संबंधित सभी प्रकार के अधिकारों और कर्तव्यों को प्राप्त कर सके और इस रूप में उनका संरक्षण किया जा सके। अदालत का मानना है कि इसी रूप में प्रकृति की रक्षा और उसका पुनरुत्थान किया जा सकता है और प्रकृति के स्वास्थ्य और कल्याण को भी बढ़ावा दिया जा सकता है। अदालत के द्वारा इस संदर्भ में राज्य और केंद्र सरकारों को मातृ प्रकृति यानी मदर नेचर की रक्षा करने और इसमें हर संभव कदम उठाने का भी निर्देश दिया गया है। अदालत के द्वारा यह माना गया कि अंधाधुंध विनाश या परिवर्तन पारिस्थितिकी तंत्र में कई जटिलताओं को जन्म दे रहा है, जो अंततः वनस्पति, जीवों, जंगलों, जल निकायों, पहाड़ों, ग्लेशियरों और आगे चलकर मनुष्य के अस्तित्व को ही खतरे में डाल सकता है। इसमें भी आश्चर्य की बात यह है कि यह विनाश कुछ मनुष्यों के द्वारा ही किया जा रहा है। अतः इस प्रकार के किसी भी कृत्य की हर स्तर पर जांच किए जाने की आवश्यकता है, क्योंकि प्राकृतिक पर्यावरण जीवन के अधिकार के बुनियादी मानवाधिकारों का हिस्सा है। अदालत ने यह भी कहा कि विकास की आड़ में मनुष्य को प्रकृति को नष्ट नहीं करना चाहिए। यदि विकास जैव विविधता और संसाधनों को नष्ट कर देता है तो यह विकास सतत विकास नहीं है, क्योंकि यह स्थायी विनाश है। हमें वास्तव में सतत विकास की अवधारणा को समझते हुए कार्य करना होगा, जिसमें प्रदूषक द्वारा ही भुगतान किए जाने आदि के सिद्धांत को ध्यान में रखकर उसे वास्तविकता में लागू किए जाने की आवश्यकता है। हमें इस बात को भी समझना होगा कि पिछली पीढ़ियों ने हमें मदर नेचर को उसकी प्राचीन महिमा के साथ सौंपा है, अतः यह हमारा नैतिक कर्तव्य है कि हम अगली पीढ़ी को उसी तरीके से मदर नेचर को सौंपें जिस रूप में वह हमें अपने पूर्वजों से प्राप्त हुआ है। इस रूप में ही वास्तविक सतत विकास प्राप्त किया जा सकता है। अब हम बात कर लेते हैं मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न की। पहला प्रश्न है, किसी एक भाषा को ही आरोपित करने के बजाय भारत के लिए एक बहुभाषाई समायोजन नीति अपनाना ही बेहतर होगा। हिंदी राष्ट्रभाषा वाद विवाद की पृष्ठभूमि में चर्चा करें। 250 शब्द 15 अंक। दूसरा प्रश्न है, उच्च तेल कीमतों से राहत प्रदान करने की जिम्मेदारी केवल राज्यों पर ही स्थानांतरित करने से संघवाद पर दबाव पड़ सकता है। ईंधन कीमतों पर हालिया वाद विवाद की पृष्ठभूमि में चर्चा करें। 250 शब्द 15 अंक। पहले उत्तर की संरचना की भूमिका में आप हिंदी राष्ट्रभाषा वाद विवाद का सामान्य परिचय देंगे और इसके मुख्य भाग में आप हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाए जाने के पक्ष के तर्कों को स्पष्ट करेंगे, केवल हिंदी को ही राष्ट्रभाषा बनाए जाने के नकारात्मक परिणामों को देंगे और उक्त वाद विवाद के संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण उदाहरणों को बताते हुए समुचित सुझावों को भी प्रस्तुत करेंगे। अंत में आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष देंगे और इस रूप में आपका उत्तर पूर्ण होगा। दूसरे उत्तर की संरचना की भूमिका में आप उच्च ईंधन कीमतों पर हालिया वाद विवाद का सामान्य परिचय देंगे और इसके मुख्य भाग में आप उच्च ईंधन कीमतों के संदर्भ में केंद्र और राज्य की भूमिका को स्पष्ट करेंगे। उच्च ईंधन कीमतों को लेकर केंद्र और राज्य सरकार के हालिया मत की व्याख्या करेंगे और इसके संदर्भ में विद्यमान चुनौतियों और उचित निवारण उपायों को भी देंगे। अंत में आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रस्तुत करेंगे और इस रूप में आपका उत्तर पूर्ण होगा। दैनिक समाचार विश्लेषण के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।